साथियों, जी एम एम और कॉंग्रेस के पास जार्खन के विकास का कोई न रोड में भैं, न इरादा है, न कभी भुद्काल में कुछ किया है। अगर वो जानते हैं, तो उनको एक ही बात का पता है, एक ही बात का, बस जहां भी मोका मिले, भाजपा का विरोद करो, मोदी को गाली दो, जहां भी जावबत दिन रात, सुबे शाम, मोदी को गाली दो, मोदी को गाली दो, मोदी को गाली दो। यही कर रहा है और भाजपा का विरोध करते करते इन लोगों को देश का विरोध करने की आदत हो गई है उनको समझ ही नहीं आ रहा है कि वो भाजपा का विरोध कर रहे हैं कि भारता का कर रहे हैं सीमा रिखाए लाग देते हैं साथियों आपने समाचारों में देखा होगा कि हमारे देश की संसत ने अभी नागरिक्ता कानून से जुड़ा एक महत्वपुण बडलाव किया और इस बडलाव के कारण पाकिस्तान, मंगला देश और अफगानिस्तान से जो वहाँ लगुमती में थे वो अलग धर्म का पालन करते थे अलग पंथ के वह अनुआई थे इसलिए वहाँ उन पर जुल्म हुए उनका जीना मुश्किल हो गया उनकी बेहन बेटियों की इज्ज़त मुश्किल हो गई ये तीन देशों से हिंदू, इसाई, सीख, पार्सी, जैन, बहुत उनको वहाँ से अपना गाउ, गर, परिवार, दोध, यार, सब कुछ छोड़ करके भारत में भाग करके यहां शर्णार्थी की जिन्दगी जीने के लिए मजबूर होना पड़ा उनके जीवन को सुधारने के लिए, इन गरीबों को प्रती सेवा भाव से, उनको सम्मान मिलेश लिए, भारत की दोनों सदोनों ने, भारी बहुत से, इन गरीबों के लिए, नागरीकता का निर्णे किया लेकिन ये कॉंग्रेस वाले और उसके साथ ही क्या कर रहे हैं? भोहलना मचा रहे हैं, तुफान खड़ा कर रहे हैं, और उनकी बात चलती नहीं है, तो आग जे नहीं फैला रहे हैं? भाईयों भनों ये जो आग लगा रहे हैं, तीबी पे उनके जो द्रश्य आ रहे हैं, ये आग लगाने वाले कौन है, वो उनके कपड़ों से ही पता चल जाता है। और देश, कॉंग्रेस के लोग उनके साथ ही, हमारे विरोध करने वाले लोग, अगर समझ सकते हो तो समझो, आप ये जो कुछ कर रहे हो, आप लोग जो हो रहा हैं, उसको मुक्ष समर्थन दे रहे हो, आज जो ये आज जिनी फ्यानाने के प्रयास हो रहे हैं, उसको आप आखे बंद करकर के मुँ मोड लेते हो, देश उन्हें देख रहा है, और देश का विश्वात पक्का हो जा रहा है, इन द्रशों को देख करके पक्का हो रहा है, कि मोदी ने देश की पार्लामेंट ने भारत की सरकार ने नागरिक्ता का कानून बना करके देश को भी बचा लिया है हमारा फैसला सही है यह आपके इंकार नामों से पता चलता है और इसलिए जो कोशी से की जा रही है मैं आसाम के नौर्थिस के भाईयों बैनों का सर जुका करके अभिनन्दन करता हूँ उन्होंने हिंसा करने के इरादे वालों को अलग कर दिया शांतिपुन तरीके से अपनी बात बता रहे हैं देश का मान सम्मान बड़े ऐसा वहवार आसाम नौर्थिस कर रहा है अपना गीला सिक्वरी बता रहा है यही तो लोग तंत्र है आप हैरान हो जाएंगे लंडन में भारत का दुतावास है देश का दुतावास है एक सो तीस करोड देश वास्यों का प्रतिनी दीत्र करता है जब राम जन्मभूमी का निर्णे हुआ पाकिस्तान वालों ने जाकर के लंडन में भारत के MBC के सामने प्रदर्शन किया धारा 370 का निर्णे हुआ पाकिस्तान के लोगों ने लंडन में हाई कमिशनर के सामने जाकर के प्रदर्शन किया हिंसक वार्दाते भी की आप हैरान हो जाएंगे जो काम लंडन में हमेशा पाकिस्तान करता रहता है पाकिस्तान के पैसों से कुछ विकाव लोग करते रहते हैं पाकिस्तान से आ करके जो लंडन में बसे हैं वो लोग करते हैं पहली बार जो काम पाकितान हमेशा करता था यह कॉंग्रेस वालों ने किया बताओ इससे जादा शरम की बात क्या हो सकती क्या दुनिया के देशों में भारत की ही एमबेसी के सामने कभी कोई भारत का व्यक्ति प्रदर्शन करता है क्या अगर गीला सिक्वा है तो जाता है अंदर कमरे में बैठता है चाई पिता है बात बताता है और एमबेसी उस जो कांगेज होते हैं वो भारत सरकार को पहुंचा देती है दुनिया में हिंदुस्तान को बद्नाम करने का काम हो रहा है और तब जांकर करके लगता है कि भारत की संसद ने नागरिक्ता के कानून में जो सुधार किया है वो हजारों प्रतिशत सच्चा निर्णा है वो आपके कारणामों से अब सिद्ध होने लगा है दखबरदार हिंदी न्यूज चैनल के साथ जुड़े रहने के लिए दखबरदार हिंदी न्यूज चैनल को लाइक करें शेयर करें सब्सक्राइब करें और अगर आप ये वीडियो फेस्बुक पर देख रहे हैं तो फेस्बुक पेज को लाइक करें धन्यवाद